इटावा में फैली जानलेवा बीमारी, 24 घंटे में एक ही परिवार के दो मासूमों ने तोड़ा दम, खौफ के साए में जी रहे ग्रामीण। जिस घर के आंगन में कल तक बच्चे खेला कूदा करते थे, आज उसी घर के आंगन में ये महिलाएं मातम मना रही हैं। इटावा के इस गांव में इन दिनों एक अनोखी बीमारी ने कोहराम मचा रखा है। एक के बाद एक बच्चे दम तोड़ रहे हैं। अब तक पिछले 24 घंटे में एक ही परिवार के दो मासूम दम तोड़ चुके हैं। अगर जल्द इस बीमारी का तोड़ नहीं निकाला गया तो वो दिन दूर नहीं जब गांव के घर घर में मातम पसरा होगा। उसराहार थाना क्षेत्र के कुरखा गांव में बीते दिन धर्मेंद्र कठेरिया के दो बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ गई। सबसे पहले धर्मेंद्र कठेरिया के एक बेटी की तबीयत खराब हुई, जिसके बाद लगातार वो उल्टी और दस्त करने लगी। परिवार आनन फानन में उसे पास के डॉक्टर के पास लेकर गया, जहां डॉक्टर ने उसे दवाई दे दी और फिर कुछ देर बाद ही उसकी मौत हो गई। वहीं दूसरे दिन धर्मेंद्र कठेरिया के बेटे अर्पित ने भी दम तोड़ दिया, उसको भी दस्त और उल्टी हुई थी। इस घटना के बाद धर्मेंद्र के परिवार के साथ पूरा गांव सदमे और खौफ में है।
उसके बाद फिर उल्टी उल्टी होने के बाद फिर हम डॉक्टर के पास ले गए साहब। डॉक्टर के पास लेके गए कठौतिया। कठौतिया से दवाई लेके आए बच्ची की, जो उसका परिणाम था। उसकी लेके दवाई आए, उसके बाद दवाई घंटा आधा घंटा बाद यहाँ आए बाए खिलाई, खिलाने के बाद एक घंटा चली, उसके बाद ख़त्म हो गई।
खत्म।
हाँ, और फिर आज दूसरा दिन हुआ, मेरा बच्चा ख़त्म हो गया।
अच्छा।
वो, वो भी इसी हिसाब से हुआ ख़त्म, लैट्रिन हो गई उसको और, और उल्टी हुई थी। उल्टी होने के बाद वो भी इसी तरीके से दवाई ववाई खिलाई, खिला के बाद घंटा आधा घंटा ये भी चला, ये भी ख़त्म हो गया साहब।
कितने दिनों से बच्चे बीमार थे आप?
बता सो कितने दिन से नहीं हुआ था, सही एकदम ओके सब सही होते, कोई परेशानी नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं थी। हमने कभी बच्चे को भूखा भी नहीं रखा कभी।
अनोखी बीमारी से एक ही परिवार में दो बच्चों की मौत के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम गांव में पहुंच गई, जहां पर टीम ने गांव में मौजूद लोगों के सैंपल लेना शुरू कर दिए और अब बच्चों की मौत कैसे हुई इसकी पड़ताल में जुट गई है। टीम को गांव में साफ सफाई भी दिखाई नहीं दी, जिसके बाद गांव में साफ सफाई का भी इंतजाम कराया गया। वहीं एक के बाद एक दो बच्चों की मौत के बाद गांव के लोग काफी डरे सहमे हुए हैं। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग की टीम ग्रामीणों के सैंपल लेकर जांच पड़ताल में जुट गई है। Punjab Kesari टीवी के लिए इटावा से अरविंद कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।